आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, ये हमारा आज का सवाल, आइए इसे हल करते हैं। दिया है कि दो वर्ष पहले दिल्ली की जनसंख्या पचपन हजार थी। पहले वर्ष में इसमें बारह प्रतिशत से वृद्धि हुई और दूसरे वर्ष में पंद्रह प्रतिशत से कमी हुई। दो वर्षों के अंत में शहर की जनसंख्या कितनी थी? आइए दोस्तों इस सवाल को हल करते हैं। जब भी किसी संख्या में वृद्धि पहले हो और वो भी वृद्धि हो ए प्रतिशत से, फिर कमी हो जाए उसी उसी संख्या में बी प्रतिशत से, तो इसके लिए दोस्तों जो कुल प्रभाव पड़ेगा उस संख्या पर वह होगा ए ऋण बी ऋण ए गुणा बी बटे सौ प्रतिशत, इतना प्रभाव पड़ेगा। और इस मामले में कहा गया है कि संख्या तो हमारी पचपन हजार थी जनसंख्या, और उसमें बारह प्रतिशत से वृद्धि हुई तो ए का मान बारह है, फिर बी का मान है कि पंद्रह प्रतिशत से कमी हुई तो बी का मान पंद्रह है। तो दोस्तों यहाँ से निकालेंगे कि जनसंख्या पर कुल प्रभाव क्या पड़ेगा, तो ये हो जाएगा बारह ऋण पंद्रह ऋण बारह गुणे पंद्रह बटे सौ प्रतिशत। तो दोस्तों बारह में से पंद्रह घटाएंगे तो यहाँ बचेगा ऋण तीन ऋण पंद्रह बराबर में एक सौ अस्सी होगा, सौ से भाग करेंगे तो एक दशमलव आठ हो जाएगा इतना प्रतिशत। इसको जोड़ेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा तीन एक चार दशमलव आठ ऋणात्मक का प्रतिशत। अगर दोस्तों मान ऋणात्मक है इसका मतलब जनसंख्या में कमी हुई है, अगर मान धनात्मक आता है यानी कि जनसंख्या में वृद्धि हुई है। तो दोस्तों जनसंख्या थी हमारी पचपन हज़ार, तो पचपन हज़ार जनसंख्या में से पचपन हज़ार हमारी जो जनसंख्या थी उसमें सौ प्रतिशत थी, सौ में से ऋण चार दशमलव आठ प्रतिशत हो जाएगी, तो ये बचेगा, ये घटेगी दोस्तों जनसंख्या, तो ये हो जाएगा पचपन हज़ार गुणे सौ में से चार दशमलव आठ आठ घटाएंगे तो ये बचेगी पंचानवे दशमलव दो प्रतिशत बटे प्रतिशत हटा के सौ से भाग कर देंगे। यहाँ पर दोस्तों इसे हल करेंगे तो ये बन जाएगा दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, फिर ये बचेगा पाँच सौ पचास गुणे पंचानवे दशमलव दो, पंचानवे दशमलव दो, इसका हम गुणा करेंगे तो ये बनेगा दोस्तों, इसका गुणा हो जाएगा, ये बनेगा बावन हज़ार बावन हज़ार तीन सौ साठ, इतनी जनसंख्या हो जाएगी दो वर्ष के अंत में। और बावन हज़ार तीन सौ साठ दोस्तों किसी विकल्प में नहीं है, तो डी विकल्प सही है कि इनमें से कोई नहीं। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।